है यौज फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल सूपर कटिंग तो आज की इस वीडियो में आप लोग साथ शेयर करने वाली हो ओपन स्लाइट कुरूति कुछ ती कटिंग और स्टेचिंग में आप लोग साथ शेयर करूंगी टॉप पार्ट पर हमने इस पर मेरा कैसा डिजाइन आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेला आकाप पर प्रेस किसे कि आपको आने वाली वीडियो की नुट्फिक्षिशन मिलती रहे तो यहां पर इसको बनाने के लिए हम यूज करें है इसे कि हमने है वी जोड़ेट लिए है कि है वी जोड़ेट में से हम अपना रेस सेयार करेंगे तो यहाप पर टॉप पार्ट के लिए फैब्रिक को इसे किसे चार फोल्ड करके रखा है यानि कि हमारा फैब्रिक यहाँ पर ओर है इसकी लेंद यहाँ पर लिए है 16 इंच और इसकी बेट था फैब्रिक की 12 इंच अब सबसे पहले हम शॉल्डर्स के लिए मार्ग करेंगे यानि के तीरे के लिए यहाँ पर लगाएंगे 6.5 पेंच 6 इंच आर्मोल की लेंद भी हाँ पर हम 6.6 इंच लेंगे और यहाँ पर सेकसे स्टेट लाइन ड्रो कर लेंगे निशान को सेकसे मिला करेंगे इसके बाद यहाँ पर भी हम यहाँ पर लाइन ड्रो करेंगे और चेस्ट की फिटिंग का निशान लगाएंगे तो यहाँ पर लगा रहे हैं 9.5 इंच पर कमर की फिटिंग का यहाँ पर निशान लगाएंगे तो यहाँ पर लगाना है हमें 7.5 इंच और एक इंच लेंगे टक्स के लिए और यहाँ पर दो इंच रखेंगे मार्जन उपर और नीचे के साइट दो दो इंच मार्जन रखते हुए यह निशानों को मिला लेंगे फिटिंग के लिए इसके बाद टक्स के लिए मार्किंग करेंगे तो साइड से एक लिए लगाएंगे रिख यहाँ पर हमारे टक्स की मार्किंग और लगाएंगे लिए इसके बाद हम आर्मोल्स के लिए निशान लगाएंगे आर्मोल्स को गोलाई देने के लिए लेंगे 1.5 इंच पर इस एक इसे गोलाई देंगे Front टार्मोल्ड के लिए Half-Pinch आगर साद निशान लगाएंगे और इसके लाइन रो करेंगे और इसके बाद हम Front टार्मोल्ड को गुलाई देंगे चोशे के मार्किंग कर ली है और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे तो यहाँ पर cutting कर ली है और नीचे के साइड हाफ पिंच के निशान लगाएंगे और इसको सिर्क से तिर्चा मिला लेंगे इसने पहरने के बाद बहुत ही अच्छी फिटेंग आएंगे हमारी कुर्टी की लिख करने के बाय। तो यहाँ पर हमने cutting कर ली है और इसका एक पार्ट अलग रखेंगे यानि कि बैक पार्ट को लग रखेंगे और फ्रेंट पार्ट के आर्मोलस की cutting करेंगे। पूर्द पूर्ष के अर् मों से कॉलने एAh आप मूसी करने के बाद हाफ इंच में शॉल्लर स्कों डान देंगे अर्मा में स्करडारा ठीस기를ot डीशंच केलिए मार्किंग Gabriel को फॉल्ड करेंगे और TC straighte को फॉल्ड करों करेंगेर रखेंगे। स्टिच कर लिया है और इसे किसे हमारी टक्स नैयार है , टउक्स नाइर करने के बाद हम फैब्रिक को फोल्ड करेंगे और सपनाइगे किसा पर को दार करना है । इसके बाद यहां पर हम इस पाम स्वित कहई तयार तो यहाँ पर length और width इसकी 6 inch ली है इस पर भी हम सेंट्रा का निशान लगाएंगे यह देखिए किस्ते सेंट्रा का निशान लगाना हमें neck पर टॉप पार्ट के और neck के सेंट्रा को निशान को मिलाते हुए स्लाई लगाएंगे और उसके बाद बुकरम के सास्ता स्लाई लगाकर हम अपना neck त्यार करेंगे तो देखिए हाप पर हमने स्लाई लगा ली है पुक्रम के साथ स्लाई लगा कर हमने इसको तयार किया है अब अंदर के साइड हाफ इंच मार्जन का छोड़ते हुए एक्स्रा फैबरी को कट करेंगे और इसके बाद नहीं आप पर इस एक से कट लगाएंगे इसके बाद अब हम इसको पलट लेंगे यहाप पर हमने पलट कर इस पर प्ष्लाई लगा ली है इस पर मैंने लिए हैं मिरर ड्रीजाइनिंग करने के लिए मिरर को पेस्ट करने के लिए यहाप पर यूपर यूज करेंगे हम फैबरी ग्लू टोप पार्ट को इस एक से फॉल्ड करना है यह देखे टोप पार्ट को इस एक से फॉल्ड करके रखेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर मार्क करेंगे नेक्स से नीचे के साइट 7 इंच पर एक निशान लगाएंगे यह देखे इस तरीकर से 7 इंच पर हमें निशान लगाना है और यहां से फोल्ड़र्ट साइड से एक निशान लगाएंगे 4.5 इंच यानिके 4 इंच पर उपर तक ऐसे ही निशान लगा लेंगे यहां पर हमारे एक बोक्स बन जाएंगे इसे देख से हम नेक को शेप देने के हम निशान लगाते हैं विलकुल इसी तरीके से पहले एक बॉक्स बनाएंगे और उसके बाद यहां पर हम गोलाई देंगे कि इससे किसे राउंड शेप कहा हैं आप पर हम मार्क कर लेंगे अब यहां पर हम निशान लगा लिया है आप दूसरी साइट भी इस निशान को ट्रांसवर करेंगे और निशान को मैं आपर डाग कर लूँगी ताकि आपको अच्छे से नजर आए तो देखे रखे हैं हमने निशान को डाउर कर लिया है और इस पर हम देखे हमी यहापर पर कच्छा टाका लगाया था उसको अठाकर हमने तुर॑पाई कर ली है नेक पर और अब हम इस पर अपनी एमबोडरी स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर मैंने मिरर की बैक साइट पर इस तरह किसे फैबरी ग्लू लगाई है और मिरर को यहाँ पर इस तरह किसे रखकर सैट करेंगे यह देखें इस तरह के से हम अपने टॉप पार्ट पर मिरर की आम बोडरी करकर तयार करेंगे यह देखें मिरर के एक साथ यहाँ पर दो लाइन करते हुए पूरह नैक पर हमें तयार कर लेना है तो यहाँ पर देखें इस एक से मैंने मिरर को पेस्ट कर लिया है अब यहाँ पर जो हमने यह line row की थी इस पर एक एक mirror को इस तरही किसे रखेंगे और यहाँ पर हम mirror से इस तरही किसे designing करेंगे यह बहुत ही easy और simple mirror embroidery है जो आप अपनी कुर्टी पर बहुत ही easily कर सकते हो तो देखी हाँ पर मैंने पूरे पर ऐसे ही mirror को एक-एक mirror को paste कर लिया है अब यहाँ पर सेंटर कर जो इस तरही के से mirror रखेंगे यह देखिए हाँ पर पहले हमने तीन mirror रखे और यहाँ पर एक और रखेंगे और एक flower बनाएंगे इनी mirror से यह देखिए इस तरीके से बहुत ही इजली आप पर फ्रावर बन कर तयार हो जाएंगा आप इसको घर पर अपनी ट्रेस को खुद ही डिजाइन कर सकते हो बहुत ही सिंपली अब यहां पर साइट में हम फिर से इस तरीके से मेरा रखेंगे और यहां पर एक लीव की शेप बन यहां पर हमें एक लीव की शेप यानि के पत्ती की शेप यहां पर हमें मिरर से डिजाइन करनी है दूसरी साइट भी विलकोल इसी तरीके से हम मिरर से डिजाइन बनाएंगे यहां पर हमने दूसरी साइट भी इस रिजाइन बना लिया है और टॉप पाइट के हां पर मैंन एक साइड से सोई को निकालती होगो दूसरी साइड यहांपर डालेंगे इसहां पर हम इस पर आंपोरी करते हुए अपने मिरे को कवर करेंगे के सब्सक्राइड पर हमें बिल्कुल इसी तरीके से रेषयम का बग करना है अगर आपको इस वीडियो में कोई बात अच्छे समझना है तो आप मुझे कमेंट भी पूश सकते हो वैसे तो मैंने सभी बातों को इसमें अच्छे से एक्स्प्लेइन किया है यह उपर के साइड भी हम मिरर के इसी तरीके से यहाँ पर तीन से चार टाके लगाएंगे कि आपको एक साइड देख़िए इस से इक इसे यहाँ पर हमसुइं को निका लेंगे और फिर दूसरी साइड यहाँ पर इस तरीके से डाल देंगे एक हैए उसलेट कुई से टाके लगातर हुए हम आपर अपने मिरर को कवर करना है उप्पर और नीचे की साइड कि अ साइज हमें इस एक इसे रिश्यम करेंगे कई ? कला सी ब्र doitण तयार इते कि यूजी इस एक इसे हमारे मिरर सभी पर आ इमबॉरेट्री होका कर तियार होंगी श्युलब की तयार है कि मैं से एक और मिरर से त्रीस इसे अकवर करकर दिखा यह देखे ऊपर और नीची की साइड से हम अपने मिरर को इस देके से कवर करकर इस पर एमबोईरी करेंगे मुखती आसानी से और बहुती सिंपल वर्क है यह मिरर का इस देके सबी मिरर को ऐसे ही हम कवर कर लेंगे यहाँ पर डिजाइन बन चुका है और दो फ्लावर मैंने इस देके सेंटर पर और बनाए है अब हम इसको बैक पार्ट को तयार करेंगे तो बैक पार्ट के नेक को बनाने के लिए मैंने भुक्रम ली है जिसको इस देके से despite gold करके रखा है इसकी लेंख लिए एट इंच और इस विट लीड है оф ओर इंच कि यह पर न इक वेट का निशन लगाएंगे तो यहां पर लेरें तो इक निशान लगाएंगे फॉर इंच पर और यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे यह देखें सेक्स इंच अभी निसानों को मिलाते हुए हम यहाँ पर एक बॉक्स बना लेना है और उसके बाद यहाँ पर हम नेक को गॉलाई देंगे और उसके बाद नीची की साइड यहां पर हम 7 इंच पर हमने निशान लगाया और उसके बाद यहां से लेंगे 1 इंच और यहां पर इस एक से एक लीव शेप यानि कि पत्ते की शेप यहां पर ड्रो करेंगे और यहाँ पर पूरे neck के बाहर के साइड, half a finch इस एक से निशान लगाएंगे half a finch का से यहाँ पर border repet कर कर हम इसकी cutting कर लिए नेक के तो यहाँ पर cutting कर ली है देखें इस त таких से हमारे हाँ पर neck की shape रूख कर तयार हुई है अब हम इसको extra fabric पर खर कर तयार करेंगे तो देखे मैंने हाँ पर इसको extra fabric पर रखकर तयार कर लिया है और यह है हमारा back neck इसके center पर हम इसको रखेंगे पहले center की sly लगाएंगे और उसके बाद हम पुक्रम के 7-7 sly लगा कर तयार करेंगे तो यहाँ पर हमने sly लगा लिए है इसके बाद margin रखते हुए extra fabric को cut करेंगे यह देखे इस से हमें margin half inch margin रखते हुए extra fabric को cut कर लेना है और इसके बाद थोड़ी थोड़ी दूरी पर cut लगाएं और यहाँ पर देखें लीव का जोई center होता है यहाँ पर आपको cut जरूर लगाना है अगर आप यहाँ पर cut नहीं लगा गए तो आपका next finishing के साथ नहीं पलटेंगा यहाँ कि finishing के साथ सीधा नहीं होगा और corners को हम किसी बिनोकिली चीज से बाग के साथ निकालते हुए सीधा करेंगे सीधा करने के बाद हम इस पर एक कच्छा टाका लगा लेंगे यह देखे इस नीचे के साथ हमने इस पर plates भी डाली है जिस देके से front part पर plates डालकर तयार की थी और neck भी हमारा तयार है अब यहाँ पर अपना front part लेंगे front और back दोनों के shoulders को मिलाएंगे और यहाँ पर इस पर एक से sly लगाएंगे दूसरी side भी shoulders को मिलाते हुए front और back के और यहाँ पर हमें sly लगा लेनी है तो देखे sly लगा ली है हमने अब हम इसका bottom part तयार करेंगे तो bottom part की cutting करने के लिए मैंने fabric को यहाँ पर 4 fold करके रखा है यानि के 4 fold करके रखा है fabric की 4 layer हमारी से कसाएंगे fabric की लंबाई यहाँ पर 24 inch ली है और इसके width है 20 inch इस लीके से हमने 4 layer करके रखा थे यानि के एक part की हमारा इस लीके से ही एक piece हो गया हमारा front part का और एक piece हो गया हमारा back part का अब हम इतने इस piece को नीचे की side साब चाहे तो fold कर लें लेकिन इस पर किनारी है तो मैं इसको fold नहीं करूँगी और इसके नीचे की side हम अपनी frill तयार करेंगे तो यहाँ पर मैंने frill के लिए fabric लिया है यह दिखे इस लीके से मैंने 2 fabric की layers रखी है फ्रंट और back दोनों के लिए इसकी length ली है 9 inch और इसकी width है यहाँ पर 27 inch तो अपनी एक frill को अलग रखेंगे और इस एक frill मैं यहाँ पर ले रही हूँ अपने एक पार तयार करकर मैं आपको दिखाऊंगी इसको ऊपर और नीची की साइट से पीको करनी है आप चाहें तो इसको बारिक वोल्ड भी कर सकते हो लेकिन यहाँ पर हम इस पर पीको करेंगे शा यहाँ पर इस पर पीको कर ली है पीको करने के पाद मश これ से गैंग्णी करेंगे है की इहाँ पर ने इस पर और इस तरीके से गट्रीक न इस दीम करें से करशेंगे करको करते ही तो इसको मेपनी बाटम iparth लिया है इस पर हम अपनी फ्रिल को अटाच करेंगे तो हमने इसको टूपोल्ड करके रखाता है इसको खोल लेंगे इस तरीके से इसको अब यहाँ पर हम देखें मैं फिर से आपको बता रही हूँ अगर आपके कपड़े के किनारी नहीं है नीचे की साइट तो आप इसको पहले पॉल्ड जरूर कर लें उसके बाद इस तरीके से रखते हुए पूरी फ्रिल को अपने बॉटम पर अटाच करें यह देखें सरीके से रखते हुए हम इसको अटाच कर लेंगे जो हमने गैदरिंग की स्लाई इस पर लगाए थी उसे की ऊपर हमें स्लाई लगाते हुए इसको अटाच करना है तो यहाँ पर हमने फ्रिल अटाच कर ली है अब हम इसे ऊपर की साइट से तियार करेंगे तो यहाँ पर हम इस पर एक निशान लगाएंगे उपर की साइड 3 इंच पर यह देखें यहाँ पर हम 3 इंच पर एक निशान लगा रहे हैं दूसरी साइड भी बिल्कुल इसी तरीके से 3 इंच पर एक निशान लगाएंगे intim लगां अब याँ पर हमने निशान लगा लिए है już के बाद यहाँ पर अंधर की obtained इस सरी के सेबल जैना बारिए डालकर अब प्रियार करेंगे रदेंट sudah वैंगे में फुर्ल इमिए त्यड़ करने कलेंगे दोन मीं अब का Y запис लिस कुणा दियायंगे और बाखी हमारे हाँ पर बेकुछ सही है 15 इंच आ रहा है क्योंकि 15 इंच हमारी कमर की फिटिंग है तो यहाँ पर इसके साइट में डिजाइन बनाने के लिए मैंने ये फ्यूस पेपर लिया है कि कि यहाँ पर इसकी लेंट हमें उतनी ही लेंगा है जितनी हमारे बोटम पार्ट की टौटल लैंथ है यहाँ पर हमने यह पेपर का एक पीस लिया है ऐसे having 1 बाइ 1 का है यह अब इसमें से एक ट्रैइंगल कट करेंगे यहिए सका इस सीह की से फौल किया और यहँ पर से हाँ बुश्चा कट करते हुए हमने एक चोटा से ट्रैंगल यहाँ पर एसे एक वेइक चरद कर लिए जाया है अब यूज पिपर पर अब हम इस तराइगल कट किया था इसको रखेंगे और इसी तरीके से हाप कर लेंगे इस तरीके से रखती जाएंगे और एक करके ऐसी हैं पर हम यह ट्राइंगल की शेप ड्रो कर लेंगे तो यहां पर हम अगर कर लिए हैं अब हम कुट कर लेंगे हो पेड़ हता है कि इस तरही के से हमें एक इस त्रीक stoked करनी है कटिंग करनी के पाद हम इनको अगार पेस्ट कर लेंगे तो यह दिए हैं कि से इनको कट करेंगे तो यहाँ पर हमें इस तरीकी की total 4 strip तयार करनी है तो यहाँ पर दीखें मैंने इसको contrast fabric लेते हुए इनको paste कर लिया है और यहाँ पर मैंने इस तरीकी 4 यह जो fuse paper में से 4 पट्टियां करकर इनको paste किया है front और back दोन ही parts के लिए bottom के तो यहाँ पर हमने cutting कर लिया है इनके और इनके नीचे के साइड बराबर size का मैं एक्स्टर फैब्रिक लिया है नीचे के साइड एक्स्टर फैब्रिक रखा है और इनके साथ-स तरीके से हम fuse paper के साथ-साथ-सलाई लगाएंगे चार होई strip पर चार ही पट्टी को ऐसे हम तयार कर लेंगे तो दिखे इस पर हमने लगा लिए स्लाई लगाने के बाद इस तरीके से हम इसी कटिंग करेंगे करने के बाद यहां पर कॉर्णर पर इस तरीके से कट लगाएंगे कि यहाँ पर चूट चूटे किस तरीक से कट लगाने ताकि एच्छे से सीधा हो जाए और कट लगाने के बाद हम इसको रड़ साइट पर इस तरीके से टर्न करेंगे तो देखें, यहाँ पर हमने अपनी इस्ट्रिप तयार कर ली है, यह पट्टिया हमने आपर इस्ट्रिप के दो मैंने दो पट्टिया ली है, एक पार्ट के लिए बोटम के, यह देखें, इनको इस तरह के से यहाँ पर रखेंगे, इस साइड भी हम एक स्ट्रिप को इस तरह किसे यहां पर attach करेंगे और दूसरी साइट भी देखें ट्राइंगल स्ट्रिप को ऐसे ही यहां पर हमें ट्राइच कर लेना है यह देखें यहां पर मैंने ट्राइंगल स्ट्रिप ली है जिसको यहां पर राइट साइट पर रखेंगे और आगे की साइट एक ट्राइंगल को निकालते हुए इससे किसे fold कर लेंगे सीधी तरफ रखते हुए triangle strip को इस पर एक सीधी चाय लगाएंगे right side पर रखना है और ऐसे ही रखते हुए सीधी चाय लगाएंगे यह देखिये यहापस चाय लगा लिए है अब इसको इससे इक बार हमें आप पहले इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके बाद एक और फोल्ड करेंगे दो बार फोल्ड करते हो हम इसको रखेंगे इस तरीके से पहले इस तरीके से करेंगे और फिर इसको इस तरीके से फोल्ड करते हो हम इस पर सलाई लगाएंगे दो बार मोड कर हम इसको रखना है और इस पर स्लाई लगा लिनी है तो यहाँ पर हमने स्लाई लगा लिए अब इसको इस तरीके से यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और इस पर भी हम इस तरीके से लगाएंगे बैक साइड पर हमने इसको फोल्ड किया और इसकी राइट साइड पर इस तरह के साथ हम इस पर सीधी स्लाई लगा लेंगे तो देखें यहाँ पर हमारे यह ट्राइंगल्स अटैच हो चुकी है और अब देखें अंदर का जो मार्चन का फैब्रिक हो भी नजर नहीं आ रहा तो कितनी प्नीशिंग के साथ हमने करें अब यहाँ पर हमने अपना टॉप पार्ट लिया है चिग्देखें अगर यहां पर अपने सीटन हेंज और चुछ लगा दे और यहां पर हम ऌले की टौस अगया लिए मैं से ट्र wij लला लिए टॉप और बॉटम को थाच्ट किया है यह देखें यहां पर हमने बैक पर पर भी अटैज्ट कर लिया है कि कि इसके पाद यहां पर फिटिंग के निशान पर इससे सीदी सिधी स्याहिं लगाएंगे दुस्य साइट भी सरह裡स से मिलाकर रखेंगे और इस पर भी सलाई colocar लेंगे तो यहां पर हमने सलाई लगा लिए और यहां पर मैंने इसकी स्लीब्स लीए है, स्लीब्स की लान्द लीए 15-27-26-18-27. दोनुद स्लीव स्च को अपनी कूर्ती पर इस सवी किसे अटाच कर लेना है तो सXT यहाँ पर हमने कूर्ती पर स्लीव बैक नैक पर यहाँ हमने हूक और हाई को अटाच की किया है ओफåर हमने स्चेकर से इस घौर हाई हम पर akt की है कि अधी फिन अमारे चुप हो चुके हैं और अमने यहां पर सेके टेसल बनाकर लटकन बनाकर टाच की हैं दबल से में यहाँ पर हमने हैवी लटकन अटाच की है इनकी कटिंग और स्टिचिंग का लिग मैंने description box में दिया है यहां साथ इनकी वीडियो देख सकते हो और यह है इसका plauso, plauso की cutting stitching मैंने आप लोग सद पहले शेयर किया अगर आपने नहीं देखिए तो इसका link में description box में देदूगी आप वहां से वीडियो देख सकते हो और यहां पर अगर आपको आज के वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूले तो आज के लिए बस इतना ही निव वीडियो फिर मिलूंगी कुछ नी डिजाइन के साथ थैंक्स पर वाचिंग